अगर आप एक C S C V L E हैं तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि जो सी एस सी के लिए morpho इंस्टॉलिंग होता है कैसे किया जाता है, और साथ में यह भी बतलाने वाला हूं कि सी एस सी में digipay को कैसे इंस्टॉल करेंगे। जो digipay का अपडेट वर्जन आया हुआ है उसे हम कैसे इंस्टॉल करेंगे और उसका सेटिंग हम कैसे करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपके सिस्टम में जो भी morpho पहले से इंस्टॉल होंगे उसे आप ऑन इंस्टॉल कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ से morpho को ऑन इंस्टॉल कर लेते हैं। ऑन इंस्टॉल करने के लिए यहाँ स्टार्ट मेनू में जाना है। स्टार्ट मेनू में जाने के बाद यहाँ पे कंट्रोल सर्च करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंट्रोल पैनल वाला ऑप्शन आ गया है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से व्यू बाई आपको मिलेगा, यहाँ से आप कैटेगरी पर क्लिक कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, कैटेगरी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिलेगा प्रोग्राम, उसके नीचे ऑन इंस्टॉल ये प्रोग्राम का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से morpho को सर्च करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं morpho का दो ड्राइवर यहाँ पे इंस्टॉल है, यहाँ से दोनों ड्राइवर को ऑन इंस्टॉल कर देना है। ऑन इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑन इंस्टॉल का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद यस पर क्लिक कर देना है, फिर यहाँ से यस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि morpho का ड्राइवर यहाँ से ऑन इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ से हम ओके करके बंद कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से ऑन इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है, फिर यस पर क्लिक कर देना है, फिर यहाँ से यस पर क्लिक कर देना है और फिर यहाँ से ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो morpho का दोनों ड्राइवर था यहाँ से ऑन इंस्टॉल हो चुका है। चलिए यहाँ से हम बंद कर देते हैं। फिर अपने कंप्यूटर को ओपन करना है। कंप्यूटर ओपन करने के बाद यहाँ से सी ड्राइव को ओपन करना है। सी ड्राइव ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दो फोल्डर है, तो इन दोनों फोल्डर को यहाँ से डिलीट कर देना है। तो चलिए यहाँ से हम इन दोनों फोल्डर को डिलीट कर देते हैं। इसके बाद इसे भी हम यहाँ से बंद करते हैं। इतना करने के बाद अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद आप अपने ब्राउजर को ओपन करेंगे। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है R D service online dot com. यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमने सर्च किया हुआ है R D service online dot com. तो चलिए इसे हम यहाँ से सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद यहाँ पे आना है डाउनलोड पर। डाउनलोड पर आप देख सकते हैं चार ऑप्शन है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्ड नंबर वाला जो ऑप्शन है विंडो लोकल होस्ट, तो यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इसका ड्राइवर है यहाँ से डाउनलोड हो रहा है। जब ड्राइवर डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद शो इन फोल्डर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो ड्राइवर है यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, चलिए इसे हम यहाँ से मिनिमाइज कर देते हैं। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ड्राइवर यहाँ पे आ चुका है। चलिए यहाँ हम डबल क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो नीचे वाला सॉफ्टवेयर है यहाँ पे डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ यस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि morpho का ड्राइवर यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से morpho का जो ड्राइवर है उसे आप इंस्टॉल कर लेंगे। यहाँ से आपको एक बार अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, करना है और फिनिश पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप फिनिश पर क्लिक करेंगे तो आपका सिस्टम रीस्टार्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए इसे हम यहाँ से बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद फिर अपने ब्राउजर को ओपन करना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे लिखना है digipay. digipay सर्च करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सबसे पहले वाला वेबसाइट है इसे यहाँ से ओपन कर लेना है। जब digipay का वेबसाइट ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं digipay का दो यहाँ पे सॉफ्टवेयर है। जो पहले वाला सॉफ्टवेयर है यहाँ पे विंडो आप देख रहे हैं कंप्यूटर के लिए है और दूसरा वाला सॉफ्टवेयर जो है एंड्रॉयड फोन के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हैं साइट वन और साइट टू लिखा हुआ है, तो यहाँ आपको साइट टू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइट टू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं digipay का सेटअप यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए यहाँ पे हम कुछ देर वेट कर लेते हैं। जब तक digipay डाउनलोड हो रहा है यहाँ से हम इसे मिनिमाइज कर दे रहे हैं। इसके बाद हम morpho को कंप्यूटर में लगाएंगे। ठीक है, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि morpho has been registered successfully वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आ गया है। इसके बाद हम यहाँ फिर से ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो ड्राइवर है आधा डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जो digipay का सेटअप है यहाँ पे फाइनल डाउनलोड हो चुका है। चलिए यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद ओपन इन फोल्डर पर क्लिक कर देना है। जब फोल्डर ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद एक्सट्रैक्ट here पर क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं digipay वाला सेटअप यहाँ पे आ गया है। चलिए यहाँ हम डबल क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से यस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से I accept पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रिएट ए डेस्कटॉप शॉर्टकट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है, फिर इंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो सॉफ्टवेयर है digipay का यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है। तो यहाँ पे आपको बीस से तीस सेकंड लगेगा और इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, फिर यहाँ से फिनिश पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको होम पर आना है। होम पर आने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे दो सॉफ्टवेयर है, एक नेट फ्रेमवर्क वाला सॉफ्टवेयर है और उसके नीचे सी प्लस प्लस वाला फाइल है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन दोनों को यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपने यहाँ पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद यहाँ आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। मेरे सिस्टम में पहले से ही नेट फ्रेमवर्क वाला जो सिस्टम है पहले से इंस्टॉल है। चलिए यहाँ से हम इसे बंद करते हैं। इसी तरह यहाँ सी प्लस प्लस पर क्लिक करना है, उसे डाउनलोड कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद हम यहाँ से इसे मिनिमाइज कर लेते हैं। तो digipay चलाने के लिए सबसे पहले हम this PC को ओपन करेंगे। कंप्यूटर ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं सी ड्राइव का ऑप्शन है, तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करके सी ड्राइव को ओपन कर लेंगे। सी ड्राइव को ओपन करने के बाद यहाँ पे morpho आर डी सर्विस लिखा हुआ है, डबल क्लिक करके हम morpho आर डी सर्विस का जो फोल्डर है इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग का ऑप्शन है, तो डबल क्लिक करके इसे हम ओपन कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कम्युनिकेशन मोड का ऑप्शन है, यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है, तो यहाँ से जीरो को हटाकर हम एक कर देंगे। कम्युनिकेशन मोड एक करने के बाद यहाँ फाइल में आना है। फाइल में आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ से हम इसे सेव कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ से इसे बंद कर देंगे, इसे भी हम यहाँ से बंद कर देंगे। इतना करने के बाद आपको आना है स्टार्ट मेनू। स्टार्ट मेनू में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है सर्विस। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सर्विस का ऑप्शन है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन ओपन हो गया है, तो यहाँ से आपको morpho R D service search कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए यहाँ से हम morpho आर डी सर्विस को सर्च कर लेते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं morpho आर डी सर्विस लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे एक रीस्टार्ट का ऑप्शन है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ से morpho का जो सर्विस है रीस्टार्ट हो रहा है। ठीक है, रीस्टार्ट कंप्लीट हो जाने के बाद इसे यहाँ से हम बंद कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम अपना C S C I D डालेंगे। I D डालने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बॉक्स बना हुआ है, इस बॉक्स पर हम टिक लगाएंगे। टिक लगाने के बाद यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन है। जो सबसे पहले वाला ऑप्शन है, अगर आप इस ऑप्शन पर टिक लगाते हैं तो आपका ओ टी पी आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद वाला जो ऑप्शन है, अगर आप इस ऑप्शन पर टिक लगाते हैं तो आपका O T P email I D पर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो थर्ड नंबर वाला ऑप्शन है, अगर आप इस नंबर पर टिक लगाते हैं तो जो आपका ओ टी पी है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे ऊपर वाले पे हम टिक लगा लेते हैं। टिक लगाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरेट ओ टी पी का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारे नंबर पे एक ओ टी पी गया है, उस ओ टी पी को हम यहाँ पे फिल करेंगे और वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए यहाँ पे हम ओ टी पी को फिल कर लेते हैं। ओ टी पी फिल करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरीफाई ओ टी पी का ऑप्शन है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी एस सी I D लिखा हुआ है, इसके नीचे एक बॉक्स बना हुआ है, तो इस बॉक्स पर हम टिक लगाएंगे। बॉक्स पर टिक लगाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑथेंटिकेट लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जो मेरा morpho है जल चुका है।
अब फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो digipay है यहाँ पे ओपन हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डैशबोर्ड आ गया है, इसके बगल में विड्रॉल का ऑप्शन आ गया है, उसके बगल में मिनी स्टेटमेंट का ऑप्शन आ गया है, बैलेंस का ऑप्शन आ गया है, मनी ट्रांसफर का ऑप्शन आ गया है, यहाँ वॉलेट टॉपअप का ऑप्शन आ गया है, पे आउट का ऑप्शन आ गया है, उसके बगल में पासबुक का ऑप्शन आ गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने कंप्यूटर में digipay को इंस्टॉल कर सकते हैं और digipay के लिए जो morpho है उस morpho को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए यहाँ से हम digipay को बंद कर देते हैं। इसके बाद अगर आपको आयुष्मान कार्ड बनाना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप this P C को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सी ड्राइव को ओपन करेंगे, फिर यहाँ morpho आर डी सर्विस वाला जो फोल्डर है इस फोल्डर को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग है डबल क्लिक करके इसे भी ओपन कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कम्युनिकेशन मोड वाला ऑप्शन है, यहाँ से आप एक को हटाकर जीरो लिख देंगे। ठीक है, जीरो लिखने के बाद आप फिर फाइल में आएंगे। फाइल में आने के बाद यहाँ पे जो सेव का ऑप्शन है सेव पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, फिर इसे बंद कर देंगे। बंद कर देने के बाद इसे भी हम बंद कर देंगे। इसके बाद हम आएंगे यहाँ स्टार्ट मेनू में। यहाँ पे आने के बाद सर्च करेंगे सर्विस। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सर्विस वाला ऑप्शन है, क्लिक करके हम सर्विस वाले ऑप्शन को ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे सर्च करना है morpho आर डी सर्विस। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं morpho आर डी सर्विस वाला ऑप्शन है। morpho आर डी सर्विस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से रीस्टार्ट कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, जब रीस्टार्ट कंप्लीट हो जाएगा तो इसे हम यहाँ से बंद कर देंगे। बंद करने के बाद अपने ब्राउजर को ओपन करेंगे। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है P M J A Y C S C cloud. यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सर्च कर लिया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ से इसे ओपन कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पे अपना C S C I D डालना है और पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे कैप्चर डालना है। कैप्चर डालने के बाद यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे हम अपना C S C I D और पासवर्ड डाल लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे कैप्चा डालेंगे। कैप्चा डालने के बाद यहाँ साइन इन का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आयुष्मान भारत वाला जो साइट है यहाँ पे ओपन हो गया है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं confirm C S C I D and proceed लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्चिंग कर रहा है बायोमेट्रिक। इसके बाद इस बॉक्स पर हम टिक लगाएंगे। बॉक्स पर टिक लगाने के बाद यहाँ स्टार्ट कैप्चर का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आयुष्मान भारत वाला साइट है यहाँ पे ओपन हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप आयुष्मान भारत के लिए सेटिंग कर सकते हैं। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बतलाइएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।